ओह वाह, नया साल लग गया भाई। मुझे तो पता ही नहीं कि कल मैं सोया था जब पुराना चल रहा था, अब नया लग गया है। गुड मॉर्निंग हो गया सबको। ले जी, नया एक नया साल, एक नई सुबह, एक नई शुरुआत करते हैं आज उठकर।
गुड मॉर्निंग, हेलो, नमस्कार एंड जय Shri Ram friends, welcome to my new vlog. भाई साहब, तो आप सभी दोस्तों को मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर, नया साल मुबारक हो भाई साहब। फिर हमारी ज़िंदगी का एक और साल घट गया भाई। तो भाई साहब सुबह सुबह का भी टाइम है और मैंने सोचा भाई आप सब लोगों को हैप्पी न्यू ईयर विश कर देते हैं। तो आए जी, हम सब मिलकर ये प्रार्थना करते हैं कि ये हमारा नया साल जो है हम सब के लिए अच्छा गुजरे और जो भी हमारे ड्रीम हैं, जो भी हमारे सपने हैं, सब के सब पूरे हों, ठीक है ना। और आए हम सब मिलकर एक वादा करते हैं, एक प्रॉमिस करते हैं अपने आप से कि हम अपने ड्रीम्स को, हम अपने सपनों को पूरा करने के लिए जी तोड़ दिल से मेहनत करेंगे और जो भी हमारे सपने हैं, जो भी हमारे ड्रीम्स हैं, जो भी हमारे ख्वाब हैं, उनको पूरा करने की भरपूर कोशिश करेंगे, ठीक है ना दोस्तों। एक नया साल लग गया है तो एक नई शुरुआत करते हैं। एक नया साल, एक नई सुबह, एक नया दिन, एक नई शुरुआत। आए जी, आज से हम अपने आप से ये वादा करते हैं, जो साल गुजर गया उसके बारे में छोड़ो, उसकी चिंता छोड़ दो कि हमने क्या खोया क्या पाया, ठीक है ना। बस इतना सोचो कि उस साल हमने क्या किया। जो साल गुजर गया है उसके बारे में ये ना सोचो कि मैंने तो कुछ, मैं कुछ नहीं कर पाया। बस आप इतना सोचो कि उस साल आपने क्या पाया है और इस साल आपने क्या पाना है, क्या हासिल करना है, उसके लिए आपको कितनी और मेहनत, कितनी और लगन से काम करना पड़ेगा। तो आए जी, मैं तो आज नई शुरुआत कर रहा हूँ अपनी ज़िंदगी को, अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए। आज से मैं लगन और दिल और मेहनत से काम करूँगा। आप भी अपने आप से वादा करें कि आपका जो सपना है, जो ड्रीम है, उसके लिए आप जी तोड़ मेहनत करेंगे दोस्तों, और अपने सपने को, अपने फैमिली के, अपने परिवार को वो सपना पूरा करके दिखाएंगे, दुनिया को पूरा करके दिखाएंगे, ठीक है ना। एक नई शुरुआत करते हैं एक मेहनत करने से, मेहनत। सुबह सुबह का टाइम है भाई साहब, देख लें काफ़ी ज़्यादा सर्दी पड़ रही है और ज़मीन में आया हुआ हूँ, खेतों में अपनों में, और देख लें जी क्या माहौल है भाई साहब।
सुबह सुबह का फ्रेश माहौल है। तो हमने सोचा भाई आज का जो व्लॉग है ना, आज का जो व्लॉग है ना, खुशगवार मूड है, तो खुशगवार जगह पर जाकर करना चाहिए, ठीक है ना, खुशगवारी जगह पे। अभी काफ़ी ज़्यादा लोग मुझे पता है क्या कहते हैं, हरचंद राम इतना बड़ा व्लॉगर बन गया है और भाई साहब इसे कपड़े पहनने का ढंग नहीं है, इसे रहने सहने का ढंग नहीं है। अरे यार क्या कपड़े पहनने, नंगा तो नहीं घूम रहा हूँ ना, जैसा हूँ भाई सादा ही रहता हूँ, सिंपल मुझे रहना पसंद है, ठीक है ना। हाँ घूमने फिरने जाते हैं तो फिर अच्छे कपड़े पहनते हैं। लोग कहते हैं जी मैंने एक व्लॉग अपलोड किया ना, उसमें काफ़ी सारे कमेंट्स आए हुए थे, यार ऐसे कैसे रहता है ये, तो बराबर इसे पता ही नहीं लड़के को ये वो। भाई साहब ऐसे ही रहना मुझे पसंद है, ठीक है ना, मैं ऐसे ही रहता हूँ और ऐसे ही हूँ। तो भाई हम गांव के सादा लोग हैं, सिंपल लोग हैं, काम करने वाले लोग हैं, हमें ऐसे ही रहना पसंद है। <laughs> तो जी ये है हमारा डेरा और हम यहाँ पर बैठे होते हैं सुबह सुबह ना, मतलब कि जितने भी गांव के लोग होते हैं यहाँ पर आकर बैठ जाते हैं, क्योंकि सर्दी होती है ना, सुबह सुबह कोई भी नहीं जाता है काम पर, तो यहाँ पर आकर आग सेकने के लिए बैठ जाते हैं। अभी जो बड़े लोग थे वो तो जा चुके हैं, तो बच्चे वगैरह बैठे हुए हैं और आग मस्त तरीके से जल रही है, सर्दी काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पर बैठ कर आग जो है आग ले रहे हैं, आग का मतलब आग सेक रहे हैं। ये देख लें दोस्तों, आग यहाँ पर जल रही है और मतलब काफ़ी ज़्यादा भाई साहब ठंड पड़ रही है। तो ये ना हमने बैठने के लिए अपने बनाया हुआ छपरा, इसे छपरा कहते हैं। आजकल के मौसम में पता है क्या होता है, सारा दिन मतलब एक तो आग से उठने का दिल नहीं करता है या फिर बिस्तरे से उठने का दिल नहीं करता, आजकल का ये हाल हुआ पड़ा है।
तो भाई साहब अभी टाइम हो चुका है नाश्ते का, तो बैठते हैं और नाश्ता करते हैं जी। और बिजली हमारी फिर से गायब है भाई, चलो नाश्ता कर लेते हैं बैठकर।
तो गाइस खाना वाना खाने के बाद अभी आ चुके हैं जी अपने खेतों में। यहाँ से हमने लेकर जाने हैं जी कमांद के पत्ते जानवरों के लिए। सुबह सुबह भाई काट रहे हैं और ये गन्ना ना सुबह सुबह ठंड में गन्ना खाने का अपना ही मज़ा होता है। तो वो देख लें जी सामने पत्ते काटे जा रहे हैं, तो जैसे ये काटते हैं फिर इसे लेकर चलते हैं भाई। अभी साढ़े तीन का टाइम हो रहा है और सूरज मामू ने ना अपना फेस अभी तक रिवील नहीं किया है। भाई साहब आज इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है ना, मत पूछो हाल हमारे सनम।
और ये देख लें जी, ये मैं लेकर आ गया था एक, और अभी ये रहती है जी, एक भरी ये भी लेकर आया और एक अभी पड़ी हुई है, जो कि चलते हैं अभी खेतों में और जाकर लेकर आते हैं, फिर इनको मतलब कि इनको डालते हैं। भाई साहब बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर मेरी तरफ ही देख रहे हैं।
जब से मैं इधर उधर घूम रहा हूँ ये मेरी तरफ ही देखते जा रहे हैं भाई।
हम ये कुतरा करके वेले हुए हैं जी और अभी डालते हैं जानवरों को। ये देख सकते हैं जी काफ़ी ज़्यादा जो है ना हमने भाई इसका कुतरा कर दिया है।
और ये थोड़ा सा बचा कर रखा है बकरियों के लिए, ये हम डालेंगे जी बकरियों को।
और काफ़ी ज़्यादा भाई साहब सर्दी इतनी ज़्यादा पड़ रही है ना कि क्या आपको बताएं। साढ़े चार का टाइम होने वाला, साढ़े चार का टाइम होने वाला है अभी और बहुत ही हैवी सर्दी पड़ रही है, ठंड।
ये देख लीजिए बकरियां वगैरह जो है ना मज़े से घास खा रही हैं। और इसके अंदर जो है हम इसके अंदर हम रलाएंगे, इससे कहते हैं जी, इसे मड भी कहते हैं और गन्ने की मैल भी कहा जाता है और मड भी कहा जाता है। तो ये भी तोड़ रहे हैं जी, इसको इसको भी घास के अंदर मिलाएंगे ना तो फिर खा जाएंगे जानवर। हाँ कहीं हो गया ये कहीं गुना वो जो और माथे हुकड़ होती ना वो चापड़ मेरे लिए
ये सारी आती है।
ए वो चापड़ जो और माथे हुकड़ होता नहीं तोड़ना बोले वो है नीचे आ गया रहा। अपनी मोटरसाइकिल इधर खड़ी है भाई साहब, इसी पर हम गए थे घास लेने के लिए।
आज ना सारा दिन बिजली नहीं आई है भाई, सारा दिन अभी आई है। अभी मुझे ऐसा पता लगा है कि मेरी वाईफाई ऑन है, तो मुझे पता लग गया बिजली आई, वाईफाई ऑन है तो बिजली आई है। और तो इसलिए ना मैं, मेरा कैमरा जो है वो बंद था और तो मैंने ना ये सारा व्लॉग जो है अपने फ़ोन से ही शूट कर डाला। बताना कैसा लगा आपको हमारा ये फ़ोन वाला व्लॉग।
अपने जो शूज़ है उनकी हालत देख सकते हैं भाई साहब, कितनी ज़्यादा मिट्टी से ना भर चुके हैं, पानी और मिट्टी, ठीक है ना। और मेरे हाथ भी देख सकते हैं आप लोग, ये है एक मेहनत करने वाला हाथ, ठीक है ना, मजदूरी वाला हाथ, ये काम वाले हाथ ऐसे होते हैं भाई साहब। तो अभी शूज़ को उतारते हैं और फिर जो है ना पैर वगैरह धोते हैं यार। ये देख लें पैर अंदर से कैसे निकले हैं, गरम गरम हुए पड़े, अभी काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही है।
भाई साहब। हाथ मुँह धोकर अब कुछ चाय वगैरह पीते हैं, चाय पियेंगे ना तो थोड़ी गर्माइश अंदर से महसूस होगी, वरना भाई साहब ठंड ने ना बुरा हाल कर रखा है।
गर्मा गर्म चाय भाई साहब पी ली है और अभी कुछ अभी कुछ काम है हमें तो वो वहाँ पर जाना है, तो चलते हैं भाई साहब। ठंड भी काफ़ी ज़्यादा है।
गाइस अभी बज रहे हैं शाम के साढ़े चार और अभी मैं जा रहा हूँ घर का राशन पानी लेने के लिए शॉप पर, मार्केट में, ठीक है ना। तो छोटी सी मार्केट है, हमारे घर के करीब ही है, तकरीबन दस मिनट का सफ़र है। तो बाइक पर चढ़ गए हैं तो दस मिनट में वहाँ पर पहुँच जाएंगे और वहाँ से जाकर लेते हैं अपना घर का राशन पानी।
एक सौ पंद्रह।
तो भाई सामान लेकर घर पे आ चुके हैं भाई साहब, और आपको दिखाना बहुत कुछ था लेकिन नहीं दिखा पाया भाई। एक बहुत बड़ा कांड हो गया था अभी मेरे साथ, ठीक है ना। ये जो फ़ोन है ना भाई, जिस जिस पे आप जिसकी वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये गिर गया था रास्ते में। भगवान की कसम मैं इतना ज़्यादा परेशान हो गया था, इतना ज़्यादा टेंशन में आ गया था कि क्या ही आप लोगों को बताऊँ। और मतलब कि ना रास्ते में मैं सामान लेकर वापसी पे आ रहा था, मैंने सोचा घर पे जाकर जो है अच्छे से बताऊँगा आपको। और जेब, ये कोट का जो ये जेब है ना भाई, यहाँ से पता नहीं कैसे ही बाइक से जंप लगा और नीचे गिर गया। और भाई साहब मत पूछो मेरा हाल, जहाँ जहाँ मैं गया था जल्दी जल्दी से भागा और वहाँ से जाकर एक मैंने मोबाइल पकड़ा और मैंने भाई को बताया, मेरा बड़ा भाई है ना, वहाँ पर शॉप है उनकी मोटरसाइकिल की, उनको मैंने बताया कि यार मेरा मोबाइल गिर गया, जल्दी से अपना फ़ोन देना, मैं कॉल करके चेक करता हूँ। पहले मैं गया जहाँ से मैंने सामान लिया उस शॉप पर, फिर एक डॉक्टर की शॉप पर मैं गया था, फिर उसकी शॉप पर मैं पहुँचा, उनको पूछा यार मेरा मोबाइल गिर गया यहाँ पर, उन्होंने कहा नहीं हमें नहीं पता है। फिर तीन चार कॉलें की तो एक बंदे ने कॉल वो पिकअप कर ली, वो बंदा हमारे भाई निकला, हिंदू भाई था वो, गोरखनाथ उसका नाम, कभी मिलवाऊंगा, ठीक है ना। तो उस भाई ने भाई कॉल पिकअप की और उसने मेरी आवाज़ पहचान ली। मैंने उसे कहा भाई मैं Harchand Ram बात कर रहा हूँ, ये मोबाइल मेरा है। तो उसने कहा भाई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये मोबाइल आपके घर पे ही है, आप आकर ले जा सकते हो। तो फाइनली अभी गया हूँ, अभी रात का टाइम है और ये देख लो जी बल्ब की रोशनी में जो है मैं ये आखिरी सीन शूट कर रहा हूँ। तो भाई देख लो जी एकदम से ना मतलब कोई झटका लग गया था। तो बस यार <laughs> जो कुछ है इस फ़ोन में ही है हमारा, ठीक है ना। पूरा सेटअप, चैनल का पूरा सेटअप जो है ना इसी फ़ोन में है, इसके अलावा किसी और चीज़ में नहीं रखा हुआ है। तो बस प्रार्थना भगवान से बहुत ज़्यादा की कि यार मिल जाए, तो मिल गया है। तो उम्मीद करूँगा कि आपको हमारा आज का ये व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आपने लाइक ज़रूर करना है। मिलते हैं एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक बाय बाय।